Hello everyone, I am Dolly Sharma and welcome to my YouTube channel THC the Science Classes. आज हम इस वीडियो में chapter number nine force and laws of motion of class nine के कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम जो कि हमारा लास्ट टॉपिक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि मोमेंटम क्या होता है, जिसमें हमने Newton second laws of motion जब डिस्कस किया था तो वहीं पर हमने मोमेंटम के बारे में डिस्कस किया था कि मोमेंटम क्या होता है। ये वो क्वांटिटी होती है जो कि मेज़र करती है कि कोई भी अगर मूविंग ऑब्जेक्ट है तो उस मूविंग ऑब्जेक्ट में कितनी क्वांटिटी ऑफ मोशन है, मतलब कितना वो मूव कर सकता है, ठीक है। तो उसको एक मेज़र करता है जो क्वांटिटी, वो मोमेंटम होता है। तो आज हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के बारे में पढ़ेंगे। ये क्या होता है? हमारे पास फिजिक्स के अंदर कुछ कंजर्वेशन लॉज होते हैं, उनमें से एक है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। ये क्या कहता है? For an isolated system the momentum of the system remains constant. इसका मतलब है for an isolated system, isolated system का मतलब होता है कि कोई भी एक ऐसा सिस्टम जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, उसके ऊपर net external force zero. Net external force का मतलब है कि अगर किसी सिस्टम पे या किसी भी बॉडी पर ऊपर कोई भी एक्सटर्नल Force लग रहा है, कितने भी जितने भी Force लग रहे हैं, तो उनका अगर सम निकाले, टोटल निकाले, नेट निकाले, तो वो ज़ीरो, मतलब उस उन फोर्सेस का इफेक्ट उस सिस्टम या उस बॉडी पे ना हो। तो ऐसे सिस्टम या ऐसी बॉडी को हम आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। तो ऐसा जो सिस्टम जो कि आइसोलेटेड हो, उसके लिए जो टोटल मोमेंटम होगा सिस्टम का, वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। देखिए इस स्टेटमेंट को समझने के लिए इसका प्रूफ है, इस प्रूफ से आप बिल्कुल, आपको ये स्टेटमेंट बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं प्रूफ। कंसीडर अ बॉडी, हमने एक बॉडी कंसीडर करी है, ठीक है, बॉडी ए, एक हमने बॉडी ए ली, देखिए इस डायग्राम के अंदर एक बॉडी ए ली है जिसका मास स्मॉल एम ए है, ठीक है। ये इनिशियली यू ए वेलोसिटी से मूव कर रही है, जिसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, यू ए। इसके ऊपर एरो का साइन इसीलिए लगाया है क्योंकि जो वेलोसिटी होती है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है, क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होते हैं। एक बॉडी बी कंसीडर करी, बॉल है ये, बॉल बी, ठीक है, इसका जो मास है वो एम बी है और इस, ये, इसकी जो वेलोसिटी है इनिशियल वेलोसिटी यू बी है, ठीक है। तो हमने दो बॉडी कंसीडर की है, एक ए बॉडी और एक बी बॉडी। अब क्या होता है, इनका कोलिजन होता है, यानी दोनों आपस में टकराते हैं। तो ए और बी दो बॉल जो है ये दोनों आपस में क्या हुई, टकरा गई, ये बॉडी है ये टकरा गए, ठीक है। जब ये दोनों बॉडी आपस में टकराए तो इन दोनों ने एक दूसरे के ऊपर एक Force लगाया। तो क्या Force लगाया, ड्यूरिंग कोलिजन, जब कोलिजन हुआ तो उस टाइम एफ ए बी, यानी एफ ए बी क्या था, ये Force था जो ए ने बी की तरफ, बी को लगाया है, ठीक है, ए ने बी को लगाया। फिर एफ बी ए, यानी जब ए ने बी के, बी के ऊपर एक Force लगाया तो बी ने भी एक Force एग्जर्ट किया ए पर, ठीक है, जो जिसको रिप्रेजेंट किया है एफ बी ए। अब इसके ऊपर भी एरो का साइन इसलिए लगाया है क्योंकि जो Force होता है वो भी वेलोसिटी की तरह एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है।
अब जब दोनों ने एक दूसरे के ऊपर Force एक्सर्ट किया ड्यूरिंग कोलिजन, जब कोलिजन हो गया तो जो एम ए है यानी जिसका बॉडी ए है जिसका मास एम ए था उसकी वेलोसिटी चेंज होगी जो कि हुई यू ए से वी ए, ठीक है। और जो बॉडी बी है जिसका मास एम बी है उसकी बिफोर कोलिजन जो वेलोसिटी थी वो यू बी थी और आफ्टर कोलिजन क्या होगी वी बी, ठीक है। समझ में आ गया। अब देखिए ध्यान से, बिफोर कोलिजन जब कोलिजन नहीं हुआ था तो मोमेंटम क्या हुआ बॉल ए का, इनिशियल मोमेंटम जिसको बोलेंगे, मोमेंटम का फॉर्मूला होता है मास इंटू वेलोसिटी। तो बिफोर कोलिजन वेलोसिटी थी यू ए, मास तो एम ए, मास तो सेम ही रहेगा, तो M A into U A. Initial momentum ball B, ball B का क्या होगा M B into U B, क्योंकि इनिशियली यू बी था बिफोर कोलिजन। आफ्टर कोलिजन क्या हुआ, the final momentum of the ball A M A, अब वेलोसिटी क्या थी वी ए थी after collision, after collision sorry, तो M A V A. Final momentum क्या होगा बॉल बी का, वो होगा एम बी वी बी, ठीक है। अब, अब देखिए बॉल ए का change in momentum, in ball A में कोलिजन के दौरान कैसा चेंज आया मोमेंटम में बिफोर एंड आफ्टर कोलिजन, वो क्या होगा, आफ्टर कोलिजन जो था वो एम ए वी ए था और बिफोर कोलिजन था एम ए यू ए, ठीक है। तो बॉल ए का जब चेंज इन मोमेंटम निकालेंगे तो क्या करेंगे, final momentum minus initial momentum. Final momentum था ए का M A V A minus before collision जो इनिशियल मोमेंटम था बॉल ए का वो है एम ए यू ए। ऐसे ही the rate of change of the rate of change in momentum of A, A के जो मोमेंटम था उसके रेट ऑफ चेंज को कैसे लिखेंगे, टी से यानी टाइम से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। सेम ऐसे ही हम किसके लिए करेंगे, वो हम करेंगे बॉल बी के लिए। देखिए now change in momentum ball B, अब बॉल बी में कितना चेंज आया मोमेंटम में, फाइनल मोमेंटम जो बॉल बी का था वो एम बी वी बी जो कि आफ्टर कोलिजन था, माइनस इनिशियल मोमेंटम कितना था M A M B U B, ठीक है, जो इनिशियली बिफोर कोलिजन था, तो दोनों को माइनस करेंगे तो चेंज आ जाएगा। Rate of change of momentum of B, B के rate of change, change in momentum जो है वो क्या आया, बस इस चेंज इन मोमेंटम को टी से डिवाइड कर देंगे तो इसे कहेंगे rate of change of momentum for body B, ठीक है। तो हमने ए का निकाल दिया, बी का निकाल दिया change in momentum. Now according to Newton's third law of motion, third law of motion कहता है for every action there is an equal and opposite reaction, कि अगर ए ने बी के ऊपर Force लगाया है तो बी ने भी ए के ऊपर Force लगाया है, ये दोनों force equal and opposite in nature होते हैं, ठीक है, मैग्नीट्यूड में इक्वल होते हैं बट अपोजिट इन डायरेक्शन, इसीलिए नेगेटिव साइन आया है क्योंकि अपोजिट इन डायरेक्शन होते हैं, कि अगर एक, एक बॉडी ऐसे Force लगा रही है तो दूसरी बॉडी उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगाएँगी, ठीक है। देखिए अब एफ ए बी, न्यूटन सेकेंड लॉ में जो Force होता है वो किसके इक्वल होता है, rate of change of momentum के लिए, तो वही करा है। तो न्यूटन थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग तो पहले ये Force इसके बराबर हुआ, अपोजिट इन डायरेक्शन हुआ और इक्वल इन मैग्नीट्यूड हुआ। और एफ ए बी की वैल्यू ये कैसे रखी है, क्योंकि एफ ए बी जो होता है वो rate of change of momentum of A, अगर ए बी की बात करेंगे कि ए ने Force जो लगाया है उसका ही मोमेंटम की बात करेंगे, यहाँ पे है बी ने ए के ऊपर जो Force लगाया है तो उसी के ही rate of change of momentum की बात करेंगे, ठीक है। तो ए का जो rate of change of momentum है वो क्या है, M A V A minus M, M A U A divided by T equals to minus as it is. F B A की वैल्यू क्या है, M B V B minus M B U B divided by T. T से टी कैंसिल हुआ, दोनों साइड था, ये टर्म अब एज इट इज़ लिख दिया, इक्वल्स में माइनस का साइन है, अंदर के साइन चेंज हो जाएँगे ब्रैकेट के अंदर के, ठीक है। तो माइन जो M, M B V B है ये प्लस का था, इस बाहर माइनस की वजह से माइनस का हो गया, और ये माइनस का था तो ये प्लस का हो गया, तो एम बी यू बी, ठीक है। अब क्या करिए, अब ध्यान से देखिए, जो एम ए वी ए था वो एज इट इज़ लिखा, जो एम बी वी बी था ये माइनस का इधर आके प्लस का हो गया, एम ए यू ए यहाँ माइनस का था उधर जाके प्लस का हो गया, ये एज इट इज़ रख दिया। तो देखिए एम ए वी ए था final momentum of body A और बॉडी बी का फाइनल मोमेंटम था एम बी वी बी, तो total momentum after collision A और बी का मिला के वो ये हो गया M A V A plus M B V B, M A U A plus M B U B, ये इनिशियल मोमेंटम था ए और बी बॉल का, ठीक है। तो ये टोटल मोमेंटम हुआ बिफोर कोलिजन, ये टोटल मोमेंटम हुआ आफ्टर कोलिजन, तो total momentum before and after collision same आया, यानी एक आइसोलेटेड सिस्टम था। जिस सिस्टम, किस सिस्टम में, जिसमें ए बॉल और बी बॉल मूव कर रही थी, कोलिजन हुआ, कोलिजन के बाद फिर वेलोसिटी चेंज हुई, फिर मोमेंटम निकाला। तो देखिए पूरे सिस्टम के दौरान मोमेंटम सेम रहा, बिफोर कोलिजन जब कोलिजन नहीं हुआ था, आफ्टर कोलिजन, आफ्टर कोलिजन तब भी मोमेंटम से, मोमेंटम जो था वो बिफोर कोलिजन जो मोमेंटम था वो उसके बराबर आया। तो यानी क्या मतलब आया कि जो टोटल मोमेंटम है वो रिमेन्स कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो यही प्रूफ करना था कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम ने ये बोला था अगर कोई आइसोलेटेड सिस्टम है तो उसके लिए जो मोमेंटम है वो कंजर्व रहना चाहिए। तो हमने दिखा दिया एक सिस्टम लेके जिसके अंदर दो बॉल थी, एक ए बॉल थी और एक बी बॉल थी, ठीक है। वो दोनों अलग-अलग वेलोसिटी से पहले मूव कर रही थी, फिर उनका कोलिजन हुआ, कोलिजन होने के बाद वो फिर दोबारा अलग-अलग वेलोसिटी से मूव करना शुरू कर दिया। तो हमने वहाँ पे मोमेंटम निकाला before collision and after collision. तो बिफोर कोलिजन जितना मोमेंटम आया वही वही मोमेंटम आफ्टर कोलिजन भी आया। तो हमने ये यहाँ पर प्रूव किया है, तो यहीं से law of conservation of momentum prove हो जाता है। तो आज हम इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे। आई होप आपको ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया हो। अगर आपको ये टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.